गुड मॉर्निंग ऑल, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। सो गाइस, डेली की तरह आज भी हम देखेंगे Angel guidance, देखेंगे आज की Angel guidance क्या है आप सबके लिए, ठीक है। चलो रीडिंग स्टार्ट करते हैं। Please universe guide me, please universe please guide me. Okay so guys, ये Angel guidance आपको अपनी लाइफ में आगे बढ़ने में मदद करेगी, ठीक है। और आपको एक तरह से कह सकते हैं कि गाइडेंस मिल रही है यूनिवर्स का, जो आपको मुश्किल हालातों में या अभी की करंट सिचुएशन से बाहर निकलने में हेल्प करेगी, ठीक है। सो यहाँ पे आप डेली ही फॉलो करें Daily Angele guidance, ताकि आपका जो है जीवन का पाथ सही तरह से आप चल सको, ठीक है। Please universe guide me, please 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 universe please guide me please. देखो गाइस, कार्ड्स बहुत ज़्यादा आ रहे हैं आज, लगता है कि Angel guidance बहुत ज़्यादा है लोगों के लिए, बहुत ही ज़्यादा। <laughs> चलो मैं हमेशा की तरह थ्री कार्ड से निकालूंगी। ओके, पहला कार्ड आ चुका है मेरे पास, ऑब्जर्व का कार्ड है, ऑब्जर्वर का कार्ड है मेरे पास, ठीक है। ये सेकंड कार्ड है मेरे पास, ठीक है, डीप नोइंग, ओके। और अगला कार्ड देखते हैं, please universe please. Okay, to the sea. चलो देखते हैं क्या है Angel guidance आप लोगों के लिए, ठीक है। कार्ड्स आपको अच्छे से दिख रहे हैं। सो गाइस, पहला कार्ड जो है ये मुझे बता रहा है कि शायद आप किसी ऐसी सिचुएशन में हो, ठीक है, जो भी व्यूअर्स देख रहे हैं, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो अपनी नज़रिए से जो है ना, जो कि आपके पास्ट में हुआ है उसको लेकर के ही आप लोग चल रहे हो, यानी कि एक्सपीरियंस है, ठीक है। आपको पीछे की चीज़ें, बहुत सारे ऐसे लोग मिले होंगे जिन्होंने आपको आ, कुछ गुड न्यूज़ दिया होगा, बहुत अच्छे लोग भी मिले होंगे आपको, कुछ लोग ऐसे भी मिले होंगे जिन्होंने आपको चोट पहुंचाई, धोखा दिया, तकलीफ़ दी, चाहे बिजनेस में हो, करियर में हो, जॉब में हो, है ना, या फिर आपके लव लाइफ में हो। तो यहाँ पे कुछ लोग हैं जो आपको जिसने आपको धोखा भी दिया होगा, कुछ लोगों ने आपको खुशी भी दी होगी, ठीक है, उनके मिलने से आपको खुशी भी हुई होगी। तो यहाँ पे कार्ड मुझे यही बता रहे हैं कि उसी के एक्सपीरियंस की वजह से आपके पास्ट में जो एक्सपीरियंस हुआ है, जो जिन लोगों ने आपको चीट किया है और उनकी वजह से आप दूसरों को भी अगर आप मिलते हो, मिल रहे हो अभी भी, तो उनसे जो है ना उनको भी आप यही जज कर रहे हो कि शायद ये भी उसी तरह तो नहीं निकलेंगे, ठीक है। यानी कि पास्ट से जो आपने सीखा है, पास्ट एक्सपीरियंस जो रहा है आपका, उसी से आप दूसरों को भी जज कर रहे हो, किसी पे भरोसा नहीं कर पा रहे हो। तो यहाँ पे कार्ड मुझे यही बता रहे हैं कि आपको जो है यहाँ पे न्यूट्रल रहना है, ठीक है। टाइम के अनुसार अपनी लाइफ को चेंज करना है, उस मोमेंट को चेंज करना है, उसको देखो, सोचो, समझो, ठीक है। और यहाँ पे आपको जो है इन्वायरमेंट के साथ चेंज होना है। तो आपको क्या करना है, आपको खुश रहना है, ठीक है। जो हो रहा है सो हो रहा है, लेकिन उसको खुल के जियो। मुझे लगता है कि बहुत सारे लोग ही ना अपने आप को खुल करके जी नहीं पा रहे, किसी पे भरोसा नहीं कर पा रहे हैं। तो ट्रस्ट यहाँ पे सबसे पहले तो बहुत कम है, क्योंकि आपके पास्ट लाइफ में जो कनेक्शन रहा है, जिनके साथ आपकी मुलाकात हुई, उन्होंने आपको जो धोखे दिए हैं, उसकी वजह से आप किसी पे भरोसा नहीं कर पा रहे हो। तो इस एनर्जी से बाहर निकलो। ये यूनिवर्स आपको बता रही है, एंजल्स बता रही हैं कि आप उस पर भरोसा करो, देखो, खुल के जियो, ठीक है। तो यहाँ पे फर्स्ट कार्ड मुझे यही बता रहा है। सो गाइस, सेकेंड कार्ड मुझे यही बता रहा है कि आप यहाँ पे मुझे, जैसा कि मैंने पहले कार्ड में बताया आपको कि पास्ट लाइफ या फिर कहे तो पास्ट में आपने कुछ ऐसा एक्सपीरियंस किया है, सो उसी एक्सपीरियंस के अनुसार अब आपको इतना कह सकते हैं कि आपकी अंतरात्मा, ठीक है, आपने अपने इंट्यूशंस की आ, शायद पहले नहीं सुनी है, लेकिन अब मुझे कार्ड बता रहे हैं कि अब आपको अपने इंट्यूशंस के अनुसार चलना चाहिए, क्योंकि आपकी इंट्यूशंस आपको गाइड कर रही हैं। कहीं ना कहीं आप उन सारी चीज़ों को जान पा रहे हो, आपके माइंड में वो सारी चीज़ें आ रही हैं कि जो झूठ बोले गए थे या फिर जो कुछ छुपाया गया था, कोई अपनी स्टोरी हो या फिर कुछ ऐसा सुना रहा है आपको, बता रहा है अपने बारे में, तो आप उसके बारे में सब जानते हो, ठीक है। आपके अंतर मन, अंतर आत्मा आपको गाइड कर रही है कि नहीं ये नहीं ये है, ठीक है। और कहीं ना कहीं आप हर वक्त सही होते हो, हर वक्त का नहीं, मतलब कि कह सकते हैं कि 90% जो है आप सही होते हो, आपकी इंट्यूशंस आपको इस कदर गाइड करती हैं, ठीक है। ये सारा कुछ मुझे लगता है कि आपका गॉड गिफ्टेड है, या फिर आपने जो है पास्ट लाइफ में जो आपके साथ जैसे ये सारी चीज़ें हुई हैं उससे एक्सपीरियंस की है आपने, ठीक है। तो उसी के एक्सपीरियंस के बिहाफ पे यहाँ पे मुझे कार्ड यही बता रहे हैं कि आपको जो है अपनी इंट्यूशंस, अगर आपको किसी सवाल का जवाब नहीं मिल रहा है तो आपको अपनी इंट्यूशन से पूछनी चाहिए, ठीक है। या फिर आ, कोई पर्सन ही आपसे झूठ बोल रहा है तो उससे डायरेक्टली पूछो आप, ठीक है, सच क्या है, और देखो आप पूछोगे और आपको सच का आंसर, उस क्वेश्चन का आंसर आपको ज़रूर मिलेगा, ठीक है। तो सेकंड कार्ड मुझे यही बता रहा है और एंजल की तरफ से यही गाइडेंस है कि अपनी इंट्यूशंस की सुनो, पहले अपने अंतर्मन की सुनो, वो क्या बोल रहा है, उसी के अनुसार से चलो अपनी लाइफ में, क्योंकि उसी के अनुसार से आप आगे बढ़ोगे तो मुझे लगता है कि आपको हर चीज़ें क्लियर होती जाएंगी। यहाँ पे किसी और की आपको गाइडेंस की या फिर किसी और के बोलने से यहाँ पे कुछ नहीं होगा, पहले अपने अंतर मन की सुननी होगी आपको, ठीक है। तो सेकंड कार्ड मुझे यही बता रहा है, एंजल्स आपको यही गाइडेंस दे रही हैं आपकी लाइफ के लिए।
सो, यहाँ पे कार्ड मुझे ये बता रहे हैं कि आपको जो है, देखो आपकी पास्ट लाइफ में मुझे तीनों ही कार्ड मुझे बता रहे हैं कि आपकी पास्ट लाइफ बहुत ही जो है ना अभी कुछ टाइम पहले या कुछ वर्ष पहले आपके साथ बहुत कुछ हुआ है, ठीक है, और आप उसी एनर्जी में अभी भी कहीं ना कहीं अपने आप को फील करते हो, ठीक है। उसी पास्ट में आपकी लाइफ में कुछ ना कुछ ऐसी यादें आ जाती हैं जिसकी वजह से आप काफ़ी परेशान हो जाते हो, ठीक है। तो यहाँ पे जो कार्ड्स बता रहे हैं ये बता रहे हैं कि आप आज में जियो, ठीक है, प्रेजेंट में जियो, ना कि पास्ट में, ठीक है। तो यहाँ पे प्रेजेंट में जीना बहुत ज़रूरी है। आपके सामने बहुत अच्छी खासी अपॉर्चुनिटी है जिसको आप देख नहीं पा रहे हो। क्यों? क्योंकि अभी आप पास्ट की एनर्जी में जी रहे हो, ठीक है। तो सबसे पहले तो आपको अपने पास्ट क्लीन करना पड़ेगा। पास्ट को छोड़ करके आपको अपनी ज़िंदगी में जो अभी अभी आपके सामने है, आपके सामने ईश्वर ने कुछ ना कुछ आपको अपॉर्चुनिटी देने का ये तो तय किया है, ठीक है, और वो अपॉर्चुनिटी आपको मिली भी है और नहीं मिली है तो कुछ टाइम में मिलने भी वाली है। तो आपको कार्ड यही बता रहे हैं, गाइडेंस आपको यही दी जा रही है कि पास्ट को छोड़ करके अपनी ज़िंदगी में अभी आगे बढ़ो, ठीक है, अपनी ज़िंदगी को जियो, खुल के जियो, इंजॉय करना। क्योंकि अगर आप ऐसे उदास उदास देख रहे हो, इनका चेहरा कितना उदास है, तो इस तरह उदास उदास रहोगे तो आपकी ज़िंदगी में तो कुछ होने वाला है नहीं। पास्ट को हम चेंज कर सकते हैं नहीं, लेकिन प्रेजेंट और फ्यूचर ज़रूर चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो कार्ड मुझे यही बता रहे हैं कि आप जो है पास्ट को छोड़ करके जो आगे आ रहा है आपके, ठीक है, जो भी है, जॉब है, करियर है, लव लाइफ है, कोई नया पार्टनर है, तो उसको एक्सेप्ट करो, ठीक है, क्योंकि ईश्वर ने उसे आपके लिए ही चुना है। और एंजल्स आपको वही बता रही हैं कि बस जैसे हो रहा है उसको होने दो और चलते जाओ, चलते जाओ, पीछे मुड़ के देखो मत, ठीक है। तो खासकर आपको एंजल्स यही गाइडेंस दे रही हैं कि पीछे मुड़ के नहीं देखना है आपको, जो ज़िंदगी में आ रहा है उसको एक्सेप्ट करना है, ठीक है। तो ये है आज की Angel guidance. आपको यहाँ पे डरने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि मुझे लगता है कि बहुत सारे लोग डर भी रहे हैं आगे बढ़ने से, ठीक है। तो यहाँ पे डरने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, आपको पूरी निडरता के साथ आगे बढ़ते रहना है, ठीक है। सो गाइज ये रही Angel guidance आप सबके लिए। सो मिलते हैं नेक्स्ट रीडिंग में, बाय।